राजधानी दिल्ली वालों को एक बार फिर से गर्मी से निजात मिली है जियां रभी वार को जहां पारा 40 के आसपास था वहीं राजधानी दिल्ली में रभी वार को साम को पहले धूल भरी आंदी चलती है उसके बाद तेज बारिस के साथ साथ कुछ इलाकों में ओले भी गिरते हैं तस्वीर आप सौथ दिल्ली के सुरोजिनेगर मार्केट की देख रहे हैं जहां पर आप देख सकते कि जहमा जहम बारिस से बचने के लिए लोग दुकानों का सहारा ले रहे हैं वहीं दूसी तरफ कुछ लोग इस बारिस में नाचते गाते भी नजर आये जाहिर सी बात है कि चलचलाती गर्मी से जब लोग को इंदर देखता की तरफ से रहत मिली तो लोग अपनी खुसी कायजहार कुछ नाच के कर रहे थे क्योंकि नाचने का मौसम था क्योंकि लोगों को गर्मी से रहत जो मिली और इस वज़े से कुछ दुकानदार यहां पर नाचते वे नजर आये और सभी ने इस गर्मी से रहत ली और लोगों को उमिद है कि आने अले दिनों में एक दो दिन तक मौसम ठंडा बना रहेगा क्योंकि राजधानी दिल्ली के अगर बात कर जाये तो अप्रेल के महीने में लगातार तापमान बढ़ता जा रहता और अगर देखा जा तो पहले हपते में इस तरीके की बारिस होने से कहीं न कहीं मौसम में जो तापमान है उसमें गिरावट रहेगी लेकिन दूसी तरफ किसानों को भी एक बार कहीं न कहीं चिंता जरूर सता रही है क्योंकि जिस तरीके से सरसों और गेहों की जो फसल है वो तयार हो चुकी थी और बारिस और ओले से कहीं न कहीं फसलों पर भी नुक्सा हो सकता है और उसकी वज़े से किसानों को कहीं न कहीं मायूसी भी हसी लोगी तो कहीं न कि एक तरफ खुसी है तो कहीं न कहीं दूसी तरफ भुषी है यह एक किला किना में ओर और भाइझ किला मैं हो हूगी है हारी मयरे टानिखि तरफ यहां घार नहीं टूस्तरि अजी है वहां जाना से वाहिश है को आप, भाव्यू वाहर भाव, गया बैक इस पाह, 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 रह没有 कितना इंजुयप कर रहा हैं बारी बहुत मजाई है मुटकर कर दो करते हुए और उपर वाले का लाग-लाग शुक्र करते हैं कि वारी गया करके दिलबालों का दिल थंडा कर दिया रूमरं खटदा हो गया